हेलो फ्रेंड्स, welcome back. तो फ्रेंड्स, आज की वीडियो में बात करें आंगनवाड़ी रिक्रूटमेंट जो जम्मू एंड कश्मीर में वर्कर हेल्पर की पूरे जोरों शोरों से चल रही है। सभी डिस्ट्रिक्ट की जहां पे आंगनवाड़ी में वैकेंसी आई हुई है, जिसकी लास्ट डेट आपकी टिल बात करें मई तीस तक रहने वाली है। सभी आंगनवाड़ी वर्कर और हेल्पर जो भी हैं उनकी आपको फॉर्म फिलअप कर लेने चाहिए। और सबसे इंपॉर्टेंट कंसर्न आपका रहेगा फॉर्म कैसे फिल करना है, स्टेप टू स्टेप आपने कैसे फिल करना है। फॉर्म में कोई भी गलती मत करना। अगर फॉर्म में गलती करोगे, अगर आप सिलेक्शन क्राइटेरिया में आ रहे हो तो आप सिलेक्ट नहीं होगे। अंतिम तक ज़रूर बने रहें। फॉर्म कैसे फिल करना है पूरी डिटेल आपको बताएंगे और सिलेक्शन कैसे होगा आपके आंगनवाड़ी में एज अ वर्कर और एज ए हेल्पर। टेंथ में अगर आपके 40% हैं या सिर्फ आप पास हो, क्या सिलेक्शन होगे? अगर टेंथ पास नहीं है तो फिर क्या सिलेक्शन हो सकता है एज अ हेल्पर? हाँ, हो सकता है बिल्कुल, अगर आप एट्थ पास हो। वो कैसे, वो आगे डिस्कस करते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं इस वीडियो में सिलेक्शन कैसे होगा और फॉर्म कैसे फिल करना है। चैनल से फर्स्ट टाइम जुड़े हो तो सब्सक्राइब कर लीजिए। Let's start this important video part. जी आगे फ्रेंड्स, हम इस फॉर्म में सबसे पहले बात करें आपको डॉक्यूमेंट्स क्या-क्या चाहिए। अगर कोई भी डॉक्यूमेंट्स गलत लगा दिया, ना ही आप हेल्पर बन पाओगे, ना ही आप वर्कर बन पाओगे। सबसे पहले बात करें आपको डॉक्यूमेंट्स क्या-क्या चाहिए। डॉक्यूमेंट्स ध्यान से सुन लीजिए। सबसे पहले आपकी एज 18 से 37 साल होनी चाहिए। कब तक? 1 जनवरी 2023 तक अगर आप 37 साल की हो रही हो। उसके बाद डोमिसाइल आपके पास होना चाहिए यूटी का। और सबसे बड़ी बात, जो सिलेक्शन है सहायिकास की, जहां आपकी जो हेल्पर की, वर्कर की, वो किस में होगी? Will be restricted to the electoral ward where Anganwadi centre is located. जहां पे आंगनवाड़ी सेंटर है उस सेंटर में, उस एरिया में, उस वार्ड में आपका इलेक्ट्रोल होना चाहिए, यानी कि वोटर लिस्ट आपकी होनी चाहिए। आपके पास सहायिका के लिए मैट्रिकुलेशन होनी चाहिए। अगर कोई मैट्रिकुलेट नहीं है आपके वार्ड में तो जिसकी एट्थ क्वालिफिकेशन है वो भी जहाँ पे सिलेक्ट हो जाएगी। और कमेटी किसे सिलेक्ट करेगी? जो डेस्टिट्यूट नीडी मैरिड वुमेन है उस वार्ड की, उसे ऐसे हेल्पर के लिए फर्स्ट प्रायोरिटी दी जाएगी, जो क्राइटेरिया पूरा का पूरा फिल भी करेंगे। ठीक है, तो ये आपकी बात थी। अब बात करें इसके लिए आपने फॉर्म कैसे फिल करना है। सबसे पहले जिस पंचायत में वैकेंसी है आपने नोटिफिकेशन में देखना है, कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हो कि आपके पंचायत में, आपके वार्ड में वैकेंसी है कि नहीं।
नेम ऑफ पंचायत लिखना है। जैसे सपोज करिए मैं इस फॉर्म को फिल करके बताता हूँ, नेम ऑफ पंचायत, तो नेम ऑफ पंचायत में जहाँ पे क्या लिख सकता हूँ, जो भी पंचायत आपका रहेगा, लेट्स सपोज कि पंचायती प्रोजेक्ट का ये है, तो मैं नेम ऑफ पंचायत क्या लिखता हूँ, लांदर लिख देता हूँ, L A N D E R. Name of Anganwadi centre is applying, किस आंगनवाड़ी सेंटर में आप अप्लाई कर रहे हो, जहाँ पे इसकी वैकेंसी कहाँ पे दिखाई गई है, जहाँ पे ऊपर देख सकते हो आप इस सेंटर की, जहाँ पे जो मैं पंचैरी की बात कर रहा हूँ तो पंचैरी में देख सकते हो। सपोज करिए हम जहाँ पे हेल्पर की वैकेंसी जहाँ पे जो दी है चुलना वार्ड फोर, जहाँ धंदोता कोई भी है उसकी जहाँ पे फिल करते हैं, ठीक है। तो ध्यान रखना है आपने, <clears throat> जैसे हम अप्लाई कर रहे हैं लांदर के लिए, और आंगनबाड़ी सेंटर कहाँ पे प्रेजेंट है, जो चुलना में प्रेजेंट है, C H U L A N A according to vacancy. उसके बाद आपका नेम क्या है, सपोज करिए आपका नेम है Rekha, R E K H A, ठीक है, आपने फिल कर देना है। आगे आपका कुमारी, देवी या शर्मा, सिंह जो भी है वो आपने फिल कर देना है, लेकिन ब्लॉक लेटर्स में, सब कैपिटल्स में। कॉन्टैक्ट नंबर जो आपका होगा, जो आपका मोबाइल नंबर इन यूज़ होगा वो ही आपने फिल करना है। ईमेल कंपलसरी नहीं है, अगर है तो फिल कर लीजिए, नहीं तो अपने घर से किसी भी मेंबर की आप ईमेल फिल कर सकते हो। फादर नेम आपने ब्लॉक लेटर में लिखना है, यानी कि जो भी आपका फादर नेम होगा एक्स वाई जेड जो भी, लेकिन श्री श्रीमती आपने नेम के साथ नहीं लिखना है। अगर मैरिड हो तो मैरिड लिखना है, अनमैरिड हो तो अनमैरिड लिखना है। अगर मैरिड हो तो हस्बैंड का नेम लिखना पड़ेगा, ठीक है। बीपीएल है, बीपीएल है तो यस, अगर बीपीएल नहीं है तो नो करोगे। और अगर विडो या डाइवोर्स हो वो भी आपने बताना है। डेट ऑफ बर्थ कैसे लिखनी है, सबसे पहले डेट लिखोगे, डेट के बाद मंथ फिल करोगे, मंथ के बाद ईयर फिल करोगे। उसके बाद आपने लिखनी है एज, यानी कि आपकी एक जनवरी 2023 तक कितनी एज कंप्लीट हुई है। कैसे लिखनी है, in years and month. Suppose करो आपकी 35 साल और 4 मंथ हुई है, ऐसे लिखोगे। ये नहीं कि मेरी इतनी एज हुई है कोई अपने डोगरी हिसाब से कि उस मंथ में पैदा हुए थे तभी नहीं, आपने सिंपल लिखना है कि आपका पैदा हुए हो। और परमानेंट रेजिस्टेंस जो आपके डोमिसाइल पे होगा, और कॉरस्पॉन्डेंस अगर आपका कोई एड्रेस है वो नहीं तो परमानेंट ही लिख देना है। एकेडमिक एट्थ का पास हुई, कौन से बोर्ड से, जेके बोर्ड से या सीबीएसई से, जो भी बोर्ड से हुई। उसके बाद जहाँ पे आप अपने साइन कर दोगे कैंडिडेट के। इसके साथ लगाना क्या है, डोमिसाइल लगाना है। उसके बाद टेंथ ट्वेल्थ, मैं ट्वेल्थ लगा सकते हो, एट्थ लगा सकते हो, Aadhaar card, voter card, ration card, उसके बाद date of birth certificate, unmarried वो तहसीलदार से लोगे, या डेथ सर्टिफिकेट अगर विडो हो, उसके बाद डाइवोर्स, अगर डाइवोर्स हो, और उसके बाद जो प्रूफ ऑफ रेजिस्टेंस आपने देना है बीडीओ से, सीईओ से, ठीक है। और एफिडेविट एक लगाओगे जो जुडिशियल मैजिस्ट्रेट से अटेस्ट होगा और उसको पाँच रुपये में एक जो पोस्टेज स्टैंप रहती है उसका यूज़ करके आप फिल करोगे। और एफिडेविट आई डैश, जो भी आप हो, daughter of, wife of, widow of, ठीक है, जाने की आई जो मैंने नाम बताया रेखा कुमारी, या डॉटर ऑफ, या वाइफ ऑफ, जो भी डैश, आर ओ कौन सा है आपका वो आप करोगे। That I belong to the ward number, जो आपका वार्ड नंबर जिस पे आप बिलोंग कर रहे हो, सपोज की ward number four panchayat Landar, for application आप किसके लिए, संगनी या सहायिका के लिए इनवाइट किया जाता है। और जहाँ पे आप बोलो कि कोई भी फेक डॉक्यूमेंट नहीं है, अगर फेक फाउंड हुआ तो मुझे बाहर कर दिया जाएगा। यहाँ पे भी आप सिग्नेचर कर दोगे और अपने फॉर्म को सेटअप या फिलअप कर दोगे, ठीक है। इस तरीके से कोई डाउट होगा तो कमेंट सेक्शन में जरूर पूछें। आज के इस वीडियो में बस इतना ही।